देश में बेरोजगारी की मार ऐसी पड़ी है कि युवाओं को हर भर्ती एक उपलब्धि की तरह दिखाई पड़ती है। विशेषकर कुछ राज्यों की बात करें तो वहाँ की स्थिति और भी दयनीय है। हाल ही में छियालीस हजार ग्रेजुएट्स ने आवेदन किया है, लेकिन किसी परमानेंट या बेहतर ग्रेड की नौकरी के लिए नहीं, बल्कि सफाई कर्मी की नौकरी के लिए, जिसके लिए उन डिग्री धारकों को हर महीने महज पंद्रह हजार वेतन मिलेंगे। दरअसल haryana के छियालीस हजार से अधिक उम्मीदवारों ने haryana कौशल रोजगार निगम के तहत संविदा सफाई कर्मचारी पदों के लिए आवेदन किया है। राज्य एजेंसी के आंकड़ों के अनुसार इस दौरान बड़ी संख्या में उच्च शिक्षित युवाओं ने इस पद के लिए आवेदन किया है। पंद्रह हजार रुपए की सैलरी वाले इस काम के लिए ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट युवाओं ने अप्लाई किया है। 6 अगस्त से 2 सितंबर तक उनतालीस हजार नौ सौ नब्बे ग्रेजुएट तो वहीं 6,112 से अधिक पोस्ट ग्रेजुएट ने इस नौकरी के लिए आवेदन किया, जिसकी सैलरी करीब पंद्रह हजार प्रति महीना होगी। haryana के सरकारी विभाग में पहले कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर कर्मचारियों की भर्ती ठेके के माध्यम से की जाती थी। वर्तमान bjp सरकार ने अपने कार्यकाल के दौरान haryana कौशल रोजगार निगम का गठन किया, जिसके माध्यम से सरकारी विभागों, बोर्ड और निगमों में कर्मचारियों की अस्थायी भर्ती की जाती रही। शर्तों के अनुसार वेबसाइट पर सफाई कर्मी के रूप में आवेदन करने वाले व्यक्तियों को ये पुष्टि करते हुए एक वचन देना होगा कि उन्होंने नौकरी के विवरण को ध्यान से पढ़ा है, जिसमें सार्वजनिक स्थानों, सड़कों और इमारतों में सफाई, झाड़ू लगाना और कचरा हटाना शामिल है। उन्हें ये भी सहमति देनी होगी कि अगर उनका चयन होता है तो उन्हें केवल उनके गृह जिले में ही नियुक्त किया जाएगा। केंद्र सरकार के आंकड़ों से पता चलता है कि haryana में बेरोजगारी काफी बढ़ चुकी है। आवधि श्रम बल सर्वेक्षण यानी कि पीएमएलएफ के अनुसार haryana के शहरी क्षेत्रों में 15 से उनतीस वर्ष की आयु के लोगों में बेरोजगारी दर अप्रैल से जून 2024 की तिमाही में बढ़कर 11.2 प्रतिशत हो गई, जबकि जनवरी से मार्च में ये 9.5 प्रतिशत थी। आंकड़ों से पता चलता है कि शहरी क्षेत्रों में 15 से उनतीस वर्ष की आयु की महिलाओं के लिए बेरोजगारी दर जनवरी से मार्च में 13.9 प्रतिशत की तुलना में अप्रैल जून से बढ़कर 17.2 प्रतिशत हो गई है। शहरी क्षेत्रों में अभी आयु समूह के लिए बेरोजगारी दर की जनवरी मार्च से 4.1 प्रतिशत से बढ़कर अप्रैल जून में 4.7 प्रतिशत हो गई है। इसके अलावा एक लाख सत्रह हजार एक सौ चवालीस ऐसे बेरोजगार युवाओं ने इस पद के लिए आवेदन किया है, जिनकी शैक्षणिक योग्यता बारहवीं है। एक अधिकारी ने बताया कि एचकेआरएन पुल के माध्यम से सरकारी विभाग, बोर्ड और निगमों में नियुक्ति एवं संविदा सफाई कर्मचारी को लगभग पंद्रह हजार रुपए प्रति महीना का भुगतान किया जाएगा। अधिकारियों का कहना है कि इस पद के लिए आवेदन करने में किसी भी प्रकार की गलतफहमी की संभावना नहीं है। नौकरी के विवरण में स्पष्ट रूप से कार्य की प्रकृति को दर्शाया गया है।
एचकेआरएन वेबसाइट पर आवेदन करते समय उम्मीदवारों को एक घोषणा पत्र देना होता है, जिसमें वो ये सुनिश्चित करते हैं कि उन्होंने नौकरी का विवरण ध्यान से पढ़ा है और इसमें सार्वजनिक स्थानों, सड़कों से कचरा हटाने का कार्य शामिल है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.